दोस्तों, ये real Skand Puran hook है, ठीक है। तो पिछले वीडियो पे हमने जहाँ तक पढ़ा था उसके बाद यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं। रियल रामायण, महाभारत, वेद, पुराण, कामसूत्र, उपनिषद, ये सब अगर आप शुरुआत से पढ़ना चाहते हो तो इस वीडियो के नीचे चैनल के नेम या पिक्चर पे क्लिक करके प्लेलिस्ट में जाके पढ़ सकते हैं, या फिर चैनल का नाम kuchalagkuchrochak को यूट्यूब पर भी सर्च करके उस पर क्लिक करके प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। तो एकोद्देश्य का अतिक्रमण करके जो वेद का आचार वाला होता है और परम सरल हुआ करता है, वो ब्राह्मण इस नाम से कहा गया है। जो परम निभृत सत्यवचन बोलने वाला घृणी तथा वेद की किसी एक शाखा को कल्प के सहित। तो पिछले वीडियो पे हमने पढ़ा था कि शिव शिव कहते हैं आत्मा की पूजा करो, ठीक है, आत्मा का ध्यान लगाओ, जो कि हर उपनिषद, हर गीता, अष्टावक्र गीता में हमने पढ़ा था। <coughs> सॉरी, जो परम निवृत्त सत्यवचन बोलने वाला घृणी तथा वेद की किसी एक शाखा को कल्प के सहित एवं छह अंगों से संयुक्त अध्ययन करके षट कर्मों में जो धर्म का वेत्ता सदा निरत रहा करता है, है विप्र, उस श्रोत्रिय, उसको श्रोत्रिय कहा जाता है। जो वेदों और वेदों के अंग शास्त्रों के तत्वों का पूर्ण ज्ञात होता है, शुद्ध आत्मा वाला, पापों से रहित, परम श्रेष्ठ क्षत्रियवान प्राज्ञ होता है, वो अनुचान कहा गया है। जो अनुचान में रहने वाले समस्त गुणों से सुसंपन्न तथा यज्ञ और स्वाध्याय में यंत्रित रहने वाला होता है, उसको भ्रूण इस नाम से शिष्टों के द्वारा कहा जाया करता है। जो शेष भौजी इंद्रियों को अपने वश में रखकर जीत लेने वाला, वैदिक और लौकिक सभी प्रकार के ज्ञान को प्राप्त कर लेने वाला, आश्रम में संस्थित नित्यवशी अर्थात सदा अपने आप को पूर्ण नियंत्रण रखने वाला होता है, वो ऋषिकल्प इस नाम से कहा गया है। जो ऊर्ध्वरेमा आगम नियत आचरण करने वाला, संयम से रहित और शाप देने में एवं अनुग्रह करने में पूर्ण शक्ति रखने वाला, सत्य प्रतिज्ञा करने वाला होता है, वो ऋषि इस नाम से कहा जाया करता है। जो सभी प्रकार की प्रवृत्तियों से निवृत्त रहने वाला, सब प्रकार के तत्वों का पूर्ण ज्ञाता है, काम और क्रोध से रहित है, ध्यान में स्थित रहने वाला, निष्क्रिय, परम दमनशील तथा मिट्टी और सुवर्ण सेनों में समान भावना रखने वाला होता है, वो मुनि इस नाम से कहा जाया करता है।
इस रीति से वंश और वंश और विद्या तथा चरित्र से जो समुचित होते हैं, वे ही त्रिशूल का अर्थात तीनों प्रकार के शुक्ल, पिप्रेंद्र, सवन प्रभृति में पूजा करने के योग्य हुआ करते हैं। इस तरह से विप्र की किस्में मैंने आपको बतला दी है। अब युगादि के विषय में आप श्रवण कीजिए। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की जो नवमा तिथि होती है, उसको अक्षय नवमी कहते हैं। वही कृतयुग के आदि का दिन कृतित किया गया है, अर्थात नवमी से ही कृतयुग का आरंभ होता है। वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की जो तृतीया तिथि है, जिसको अक्षय तृतीया कहते हैं, उसी दिन से त्रेता युग का आरंभ होता है, अर्थात वही त्रेता का आदि दिन है। माघ मास की पंचमी दशी तिथि अर्थात पूर्णिमा द्वापर युग का आदि दिवस है, जिसको बुधों के द्वारा कहा गया है। नवश्य मास की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि तिथि कलयुग का आदि दिवस है। इस तरह से युगों के आदि दिवस बतला दिए गए हैं, जो दिए हुए दानों के अक्षय करने वाले होते हैं। ये चार तिथियां युगों के आदि दिन हैं। इन तिथियों में दिया हुआ दान हवन शीघ्र ही अक्षय अक्षयता को प्राप्त हो जाया करता है, ऐसा जान लो। युग युग में सौ वर्ष तक जो दान का फल होता है, वो युगों के आदि दिवस में दिए हुए दान का फल हुआ करता है। जो युगों के आदि दिवस तो कह कह दिए गए हैं, अब मनुओं के भी आदि दिवस सुन लीजिए। आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तथा कार्तिक मास की द्वादशी, चैत्र मास की तृतीया तथा भाद्रपद मास की तृतीया, फाल्गुन मास की अमावस्या और पौष मास की एकादशी। आषाढ़ मास की दशमी, माघ मास की सप्तमी, श्रावण मास की अष्टमी, आषाढ़ी पूर्णिमा, कार्तिकी फाल्गुनी, चैत्री और ज्येष्ठ मास की सीता पंचदशी, ये सब तिथियाँ मनवंतरों की आदि तिथियाँ हैं। तो हम मनवंतर क्या है, कल्प क्या है, युग क्या है, ये हमने पहले ही पढ़ा है, ठीक है। भविष्य पुराण में भी पढ़ा है, मार्कंडेय पुराण में भी पढ़ा है, ठीक है, आप वो सब भी देख सकते हैं। इन तिथियों में दिया हुआ दान अक्षय करने वाला होता है। जिस तिथि में सबसे पूर्व दिवाकर ने रथ की प्राप्ति की थी, वो विप्र के द्वारा माघ मास में जो रथ सप्तमी होती है वही कही गई है। उस तिथि का भी बड़ा अधिक महत्व होता है। उस रथ सप्तमी के दिन में दिया हुआ दान, हवन तथा अन्य भी इष्ट आदि की उपासना सभी अक्ष, कुछ अक्षय हो जाया करता है। ये समस्त प्रकार की दरिद्रता के समन करने वाला होता है, क्योंकि इसमें कुछ भी पुण्य कर्म करने भगवान भास्कर देव परम प्रसन्न हुआ करते हैं।
जिसको बुध पुरुष नित्य ही उद्वेग उत्पन्न करने वाला कहा करते हैं, उसके विषय में भी अब आप तात्विक रूप से श्रवण कीजिए। जो नित्य ही याचना करने वाला होता है वो कभी भी स्वर्ग प्राप्त करने का अधिकारी नहीं हुआ करता है। ये समस्त भूतों को उद्विग्न किया करता है। जिस तरह से चोर उद्देचक होते हैं वैसे ही ये भी हुआ करता है। ऐसा व्यक्ति अत्यंत पापात्मा होता है और नरक में गमन किया करता है, क्योंकि ये नित्य ही उद्वेग के करने वाला होता है। यहाँ संसार में मेरी किस कर्म के द्वारा उत्पत्ति होगी और मुझे यहाँ से कहाँ पर प्रयाण करना चाहिए, इस तरह से जो विचार करके प्रतिकार करने वाला पुरुष होता है बुध के द्वारा, वही पुरुष है द्विज। दक्षों में भी परम दक्ष कहा गया है। पुरुष को आठ मास पूर्व दिन क्रय और अपनी आयु के द्वारा वही कर्म करना चाहिए जिससे अंत में सुख का लाभ होता है। वेदांतवादी विद्वान अर्ची और धूम ये दो मार्ग बतलाया करते हैं। अर्ची नामक मार्ग के द्वारा मोक्ष की प्राप्ति किया करता है और धूम मार्ग से पुनः आवर्तन किया करता है। यज्ञों से यज्ञों के द्वारा धूम प्राप्त किया जाता है और निष्कर्मणता अर्ची का समासाधन किया जाता है। इन दोनों मार्गों से अतिरिक्त दूसरा मार्ग पाखंड कहा जाता है, जो पुरुष देवों को नहीं मानता है और अनुसूचित धर्मों को भी नहीं मानता है, वो इन दोनों मार्गों में नहीं जाया करता है। यही सब का तथार्थ निरूपित कर दिया गया है। इस रीति से ये सब आपके किए गए प्रश्नों का उत्तर दे दिया गया है। ये उत्तर साधु असाधु है, ये हमको बतला दो और अपने आपका भी परिचय प्रदान करो। शिव पूजन महात्मा वर्णन। देवर्षि नारद जी ने कहा, हे पार्थ, इसके अनंतर उन्होंने संयम में संचित और क्रिया योग से संबंधित तपोमूर्ति को धारण करने वाले महामुनि का दर्शन किया था। उस समय में लोमश नाम वाले वे मुनिवर तीनों कालों में संध्या के निमित्त किए जाने वाले स्थान से कपिल वर्ण वाली जटाओं को सिर में धारण करने वाले थे, जो घृत से सिक्त अग्नि के ही तुल्य दिखाई दे रहे थे। सभ्य हस्त में छाया के लिए तृण का समूह था। दक्षिण कर में अक्षों की माला धारण किए हुए थे और मैत्र मार्ग में गमन करने वाले प्रिय श्रेष्ठ को देखा था। दुष्ट उक्तियों के द्वारा भूमि पर संचरण करने वाले प्राणियों को हिंसित न करते हुए जो जप के द्वारा सिद्धि की प्राप्ति किया करता है, वो मैत्र मुनि कहलाता है। बक, भूप, द्विज, उलूक, गिद्ध और कूर्म सब उन चिरंतर तपोनिधि को देखकर कलाप ग्राम में प्रणाम किया करते थे।
स्वागत आसन और सत्कार के द्वारा इस मुनि से वे सब अत्यधिक सत्कृत हुआ करते थे। यथोचित रूप से समास्वस्थ होते हुए वे सब अपने हृदय में स्थित कार्य उस महामुनिंद्र से कहा करते थे। कुंभ ने कहा, ये अवनी का स्वामी इंद्रद्युम्न क्षत्रियजनों में अग्रणी है, किंतु कीर्ति के लोप हो जाने से वेदा के द्वारा ये नाक स्वर्ग के पृष्ठभाग से निरस्त कर दिया गया है। हे सत्तम, मार्कंडेय आदि महर्षियों के द्वारा अपनी कीर्ति का उद्धार प्राप्त करके ये फिर पुनः पात आदि के होने के कारण अतीत भीषण स्वर्ग के पाने की कामना ही नहीं करता है। आपके द्वारा ये अनुग्रहित होना चाहिए कि ये यहाँ पर इस महान उदय की इच्छा कर लेवे। इस राजा को ऐसी प्रेरणा देनी ही चाहिए। ये राजा आपका ही शिष्य है और मेरे द्वारा आपके समीप में लाया गया है। आप कृपा करके इसको साधु वांछित बोलिए। दूसरों का उपकार कर देना ही साधु पुरुषों का व्रत हुआ करता है और विशेष रूप से शिष्यवृत्ति को प्राप्त हुए शनोद का उपकार करना उनका आहित व्रत है। जो प्रेरणा करने के योग्य नहीं है, ऐसे पापियों के विषय में बिना संशय के साधु कहा है। अन्य तर का विद्वेष और मरण भी किया करते हैं। जो प्रणोद्य है उनके विषय में अप्रमत्त ये मुनि वही प्रदान किया करते हैं। आप ही इस प्रकार के पुण्य धर्म को जानते हैं। हम लोग इस विषय में अधिक क्या जानकारी रख सकते हैं। महामहर्षि लोमश जी ने कहा, हे कुंभ, आज आपने जो ये हमसे कहा है वो बहुत युक्त एवं समुचित है। आपने ये पुरातन धर्मशास्त्र से उपनत बात का हमको स्मरण दिला दिया है। हे राजन, आप अपने हृदय में स्थित संदेह को पूर्ण विशब्द रूप से बोलिए। आपको किसने क्या दिया है शेष मैं आपको बतला दूंगा, इसमें कुछ भी संशय नहीं है। राजा इंद्रद्युम्न ने कहा, हे भगवान, मेरा सबसे प्रथम प्रश्न तो यही है, उसे आप बतलाइए कि इस महान घोर ग्रीष्मकाल ग्रीष्मकाल में भी जबकि रवि मध्य में स्थित है, रवि मतलब सूर्य, इस आपके आश्रम में वो क्यों नहीं है? आपके अपने हाथ में रहने वाले तीनों से जो सिर पर है, आपकी इस कुटी पर ये छाया कैसे है? महर्षि लोमश जी ने कहा, मरना मरना तो अवश्य ही है और ये काया अवश्य ही गिर जाएगी। इस अनित्य संसार के मध्य में गमन करने वालों के द्वारा किसके लिए घर किया जाए? जिसका मृत्यु मित्र है, चाहे उसने उत्तम अमृत ही क्यों ना पिया हो, उसको यही कहना उचित है कि ये मुझे कल ही हो जाएगी। सहस्त्र युगों में होने वाला ये दिन हुआ है, वो भी अदत्व को प्राप्त हो गया है। इस मरण की अवधि के विषय में तो कहना ही क्या है, प्रत्येक कार्य कारण के ही अनुगत हुआ करता है। ये शरीर शुक्र यानी वीर्य से समुत्पन्न हुआ है। आप ही बतलाइए, ये शालिक अंगार की भांति किस प्रकार से विशुद्धि को प्राप्त हो सकता है? सो ऐसे इस अनित्य एवं अविशुद्ध शरीर के ही लिए छह शत्रुओं के द्वारा निर्जित हुए मनुष्य पाप किया करते हैं। हे नृपश्रेष्ठ, इस तरह पाप कर्मों को करते हुए भी वे मनुष्य क्यों नहीं लज्जित हुआ करते हैं? यहाँ पर उस ब्रह्मा से सिकता दय से संभव उत्पन्न हुआ है। निगम के द्वारा कथित हमको पढ़ते एवं श्रवण करते हुए कैसे जीवित रहता रहेगा? तो भी ये वैष्णवी माया ऐसी अद्भुत है कि विवेकहीन पुरुष को मोहित कर दिया करती है। मनुष्य सौ वर्ष की आयु वाले भी अपने हृदय में स्थित भी मृत्यु का ज्ञान नहीं रखा करते हैं। ये शरीर में रहने वाले दांत चलायमान अर्थात अस्थिर होते हैं। ये लक्ष्मी भी चलायमान अर्थात कभी भी एक के पास स्थित स्थिर रहने वाली नहीं है। ये यौवन और ये जीवन भी चल है अर्थात स्थिरता से रहित ही होते हैं। हे नृप, यह संसार में रहने वाले सभी कुछ चलाचल है, अतः मनुष्य का दान ही ग्रह होता है। यही ज्ञान प्राप्त करके इस संसार को चलाचल एवं असार समझकर हे राजन, कुटज आदि का परिग्रह करके लिए किया जावे। इंद्रद्युम्न ने कहा, इस भुवन त्रय में एक आप ही चिरायु हैं, ऐसा ही सुना जाता है, इसलिए मैं यहाँ पर समायत हुआ हूँ, सो आपका ये वचन क्यों है? महर्षि लोमश जी ने कहा, प्रत्येक कल्प में इस मेरे शरीर से एक रोम का परिचय होता है, सर्वनाश होने पर मेरा ये भावी होने वाला प्रमापन होता है। आप मेरे इस जानुओं के भाग को देखिए, ये दो अंगुल तक रोमों से रहित है। मेरा ये शरीर जब ऐसा हो गया है तो मैं डरता हूँ कि मरना ही है तो भी गृहों से अपना क्या प्रयोजन है। देवर्षि नारद जी ने कहा, इस रीति से लोमश महर्षि के उस वचन का श्रवण करके वो राजा हंसकर अत्यंत ही विस्मय से युक्त हो गया था। फिर उस राजा ने उनसे उस तरह की आयु का कारण पूछा था। इंद्रद्युम्न ने कहा, है ब्राह्मण, मैं आपसे ये पूछता हूँ कि आपकी ये आ, ऐसी आयु कैसे है? क्या आपके परम विशाल दान अथवा तप का ये महान प्रभाव है? महर्षि लोमश जी ने कहा, हे राजन, अब मैं आपसे पापों के प्रनाश करने वाली शिव धर्म के युक्त पूर्व जन्म में होने वाली परम पुण्य कथा का वर्णन करूँगा। उसे आप अब श्रवण कीजिए। मैं पहले शुद्ध था और इस भूतल में अत्यंत ही दरिद्र था। मैं इस भूमि के पृष्ठ पर भोजन के लिए भी अत्यंत पीड़ित होकर भ्रमण किया करता था। इसके उपरांत उस समय में मैंने जली के मध्य में स्थित एक महान शिवलिंग का दर्शन प्राप्त किया था। मध्याह्न के समय में इसका जलाधार समीप में ही मैंने देखा था। इसके पश्चात उसके द्वार में मैंने प्रवेश किया था। वहाँ पर मैंने उस शंभु भगवान के परम पवित्र जल का पान किया था तथा स्नान किया था। फिर उस शिवलिंग का भी स्नान कराया और परम शुभ कमल के पुष्पों से शिवलिंग की अर्चना की थी। हे नृपश्रेष्ठ, इसके अनंतर क्षुधा से श्यामकंठ वाला मैं भगवान श्रीकंठ को नमस्कार कर फिर प्रमित होता हुआ मार्ग में चल दिया था। इसके पश्चात भगवान शिव के स्नापन कराने से तथा केवल एक ही एक ही बार कमल के पुष्पों के द्वारा पूजन करने से मैं एक ब्राह्मण के घर में जातिस्मार का पुत्र होकर सुसंपन्न हुआ था। मैंने इस सांसारिक विलास को पूर्णतया मिथ्या स्मरण करते हुए तथा इस असत्य जगत को सत्य का आभास मात्र जानकर और ये सब अविद्यामय ही है ऐसा ज्ञान प्राप्त करके मुकत्व में समास्थित हो गया था। अर्थात मैं किसी से भी ना बोलकर एकदम गूँगा बन गया था। उस ब्राह्मण ने वृद्धावस्था में भगवान महेश्वर की आराधना करके ही मुझे प्राप्त किया था, इसलिए मेरा नाम ईशान ये कल्पित किया गया था। इसके अनंतर उस विप्र ने वात्सल्य भाव होने के कारण से मेरी बहुत सी औषधियाँ की थी और उनका ऐसा निश्चय हो गया था कि इस बालक की इस मुक्ता को मैं दूर कर दूंगा। महामाया से संबंध बन संबंध मन वाले उस माता पिता के मंत्रवादों, बहुत से वेदों और दूसरे उपायों को देखकर जो कि एक महामूर्खता से परिपूर्ण थे, उस समय में मेरे मन में हास्य हो रहा था। इसके उपरांत मैं अपनी यौवन की अवस्था पर पहुंच गया था और उस समय में रात्रि में अपने गृह का त्याग करके बाहर चला गया तथा कमल पुष्पों से शंभुदेव का पूजन करके पुनः शयन पर प्राप्त हो गया था। इसके उपरांत पिता के प्रमित होने पर मुझे मूढ़ ये कहकर त्याग दिया था। समस्त संबंधियों के द्वारा मेरी मूर्खता की प्रतीति हो गई थी और मेरा परित्याग भी कर दिया गया था। इसके पश्चात मैं फलों के आहार पर ही अवस्थित हो गया था। मैं पूर्णतया प्रतीत होकर बहुत तरह के कमलों से ईश की पूजा किया करता था। इसके अनंतर जब सौ वर्ष पूरे हो गए तो भगवान शशि शेखर वरदान देने वाले मेरे सामने प्रत्यक्ष हो गए थे। मैंने भी उनसे जरा मरण का भली भांति क्षय प्रदान करो ऐसी याचना की थी। भगवान ईश्वर ने कहा, नाम और रूप को धारण करने वाले की अजरता और अमरता नहीं हुआ करती है, क्योंकि मेरे देह का पात होगा, इसलिए जीवित में कोई अवधि करो। इस प्रकार से इस भगवान शंभु के वचनों का श्रवण करके उस समय में मैंने वही वरदान मांगा था कि कल्प के अंत में मेरे एक रोम का पात हुए और जब सबका संशय हो जाए तो मरण होवे। इसके अनंतर मैं फिर अपना गण हो जाऊं, यही मेरा अवस्थित वरदान है। तथास्तु अर्थात ऐसा ही होगा। ये कहकर कहकर भगवान हर अंतर्ध्यान को प्राप्त हो गए थे, चले गए थे। तभी से लेकर मैं तपश्चर्या में निष्ठा वाला हो गया था। भगवान शिव के पूजन से ब्रह्महत्या आदि महापापों से मनुष्य छुटकारा पा जाया करता है। बंधाब्जों के द्वारा अथवा इतर कमलों के द्वारा हे महाराज, इस प्रकार से आप भी शिव का पूजन करें, आप अपना अभिवांछित अवश्य ही प्राप्त कर लेंगे, इसमें कुछ भी संशय नहीं है। भगवान हर के भक्त लोक के लिए इस त्रिलोकी में कुछ भी दुर्लभ नहीं है। वो वही प्रवृत्ति का तथा ज्ञानेंद्रिय और कर्मेंद्रिय का ग्रहण करके नित्य ही भगवान सदाशिव में लय को प्राप्त हो जाता है। ये अंतर्योग कहा जाता है। ये भगवान शिव ने ही स्वयं गान किया था, क्योंकि बहिर्योग अत्यंत दुष्कर होता है। पांचों भूतों के द्वारा जो अर्चन किया जाता है वो निश्चय ही विशिष्ट फल प्रदान करने वाला होता है। क्लेश कर्म विपाक आदि आशयों से असंयुत ईशान का समाराधन करके तथा प्रणव का जप करता हुआ मनुष्य मुक्ति की प्राप्ति कर लिया करता है। समस्त प्रकार के पापों के क्षय हो जाने पर भगवान शिव में भावना उत्पन्न करती है। जिनकी बुद्धि पापों के कारण उद्यप्त होती है वो आ, उन मनुष्यों को तो शिव के विषय में वार्ता करना भी परम दुर्लभ होता है। इस महापुण्यमय भारत देश की भूमि में जन्म ग्रहण करना ही अत्यंत दुर्लभ होता है। उसमें भी भगवान शिव का पूजन करने का अवसर प्राप्त करना परम दुर्लभ होता है। प्रभामयी पापों के प्रनाश करने वाली जानवी में स्थान दुर्लभ है और भगवान शिव में भक्ति करना भी महान दुर्लभ हुआ करता है। ब्राह्मण को दान देना और बहिर्देव का पूजन करना इस संसार में दुर्लभ है। अत्यल्प पुण्य के द्वारा पुरुषोत्तम प्रभु का अर्चन करना महान दुष्प्राप्य होता है। एक लक्ष धनुषों से योग होता है, उसके अर्धभाग से हुताशन तथा सतसहस्र से पात्र और साठ से रेवा और रुद्र हुआ करता है। हे महीपते, मैंने आपके आगे ये सब कहकर बतला दिया है। जिस प्रकार से आयु दीर्घ हुई है वो महेश्वर भगवान के समाराधन के करने से ही हो गई है। भगवान शिव की भक्ति करने वाले महात्मा पुरुषों के लिए इस संसार में क्या त्रिलोकी में भी कुछ भी दुर्लभ दुष्प्राप्य और असाध्य नहीं है, ये परम निश्चित ही है। नंदीश्वर की उसी शरीर से भगवान शिव के पूजन करने से सिद्धि को देखकर, हे राजन, ऐसा कौन सा पुरुष है जो शंकर को नमन नहीं करेगा? भगवान श्री कंठ को नमस्कार करने वाले श्वेत महीप काल भी प्रलय को प्राप्त हो गया था, ऐसे उस ईश का कौन पूजन नहीं करेगा, जिसकी इच्छा से ही ये संपूर्ण विश्व सुसंपन्न होता है, विशेष रूप से अवस्थित रहा करता है तथा अंतर्लय को प्राप्त हुआ करता है। ऐसे उस ईश्वर की शरणागति में कौन जाकर प्राप्त नहीं होगा? हे भूप, ये एक परम रहस्य है और मनुष्य के इस परम प्रधान है, मनुष्य के लिए परम प्रधान है। यहाँ पर भगवान शिव का पूजन ही करना चाहिए, जिसकी अंतराय पदवी को लोग प्राप्त हुआ करते हैं। मनुष्य शिव को नमन करने वाला तुरंत ही भगवान शिव की सन्निधि को प्राप्त कर लिया करता है, ये सत्य है। विविध शिव क्षेत्रों का शक्ति सहित वर्णन। नंदिकेश्वर ने कहा, हे मुने, आप तो भगवान महेश्वर भगवान के भक्तों के अग्रणी हैं। इन समस्त चराचर भूतों के कल्याण के लिए जो आपने स्थान पूजा है, देव ने उन समस्त कर्मों के अनुगण्य से शरीरधारियों का जन्म उन्होंने योनियों में प्रकल्पित किया है। आपने उनके महान हित के लिए पर्याप्त शुश्रूषा की है, अन्यथा इस संस्कृति की हानि हो जाती तो जो सैकड़ों करोड़ों कल्पों से भी पूर्ण नहीं होती। स्वल्प कर्मों से तथा स्वल्प ज्ञानों से भी पुनः पुनः प्राप्त ये घटी यंत्रों के न्याय से ये जन्म तथा मरण कभी भी शम को प्राप्त नहीं होते हैं। गर्भ के मोह के समागम से विरत हुआ ये देहधारी विशुद्ध ज्ञान के बिना कैसे विश्रांति के लिए प्रकल्पित हो सकता है? पहले मैंने प्रसंगवश होने के कारण ये प्रदेश गठित कर दिए गए हैं। ऋषि वेदादिक और उनमें कीर्तिवान शिव का निवास होता है। उनमें कुछ तो भागीरथी गंगा के तीरों में निवास किया करते हैं, कुछ सरस्वती नदी के तटों पर रहते हैं, अन्य कालिंदी यमुना के तीरों पर और कुछ सोन के तट पर निवास किया करते हैं। दूसरे नर्मदा के तट पर, कुछ गोदावरी के तीर पर, कुछ गोमती नदी के तट पर और अन्य हेमवती नदी के तट पर निवास करते हैं। इतर समुद्र के पार्श्व से और अन्य शाश्वतों के द्वीपों में रहते हैं। कुछ सिंधुओं के मुखों में तथा कुछ संवेदों में भी निवास करते हैं।
कुछ कृष्णा बेनी के तट पर, दूसरे तुंगभद्रा के समीप में रहा करते हैं। कतिपय उपबेनी में और दूसरे सख्तगण के समीप में निवास करते हैं। इतर कावेरी के तट पर, कुछ वेगवती के तीर पर, अन्य ताम्रपर्णी के तट पर और कुछ मुरला नदी के तीर पर रहा करते हैं। कुछ ऐरावती के तीर पर, इतर यातुका के समीप में, कतिचित कन्या के तट पर, कुछ कुमारी के तीर पर, अन्य तमसा और वरुणा के तटों पर ही रहा करते हैं। इतर मंदाकिनी के समीप वाले स्थलों में, दूसरे सिप्रा के तट पर एवं सरयू के परिसरों में निवास किया करते हैं। इतर विपाशा के समीप में रहते हैं और दूसरे सरस्वती नदी के तट पर निवास किया करते हैं। कुछ धर्मद्वंती के उपकंठों में और अन्य भीमरथी नदी के तीर पर रहते हैं। कुछ बिंदुसर के समीप में, दूसरे पंपा सरोवर के तट पर, कतिपय भैरवी के निकट में और कतिचित कौशिकी नदी के तट पर रहते हैं। दूसरे मालिनी नदी के तीर पर, कुछ गंधवती के तट पर, कुछ मानस के उपांत में और कतिपय शोध के तीर पर रहा करते हैं रहा करते हैं। कुछ अन्य इंद्रद्युम्न के नाम वाले सर पर और अन्य मणिकर्णिक पर, दूसरे वरदा के तीर पर तथा दूसरे कुछ तापी नदी पर रहा करते हैं। कुछ पाताल गंगा के समीप में, दूसरे कुछ शरावती के समीप में, कुछ लोहिती के कुलों पर, कुछ कालमा के तट पर, अन्य वितस्ता के उपंतिक में तथा दूसरे चंद्रभागा नदी के समीप में निवास किया करते हैं। कुछ सुरला के समीप में, दूसरे पयोष्णी नदी के तट पर रहते हैं। कतिपय मधुमती नदी के तीर पर और कुछ पिनाकिनी नदी के साथ साथ रहते हैं। इस प्रकार से वाराणसी का क्षेत्र पाँच कोस का परम पावन क्षेत्र कह दिया है। वहाँ पर विशालाक्षी के द्वारा समुचित अभिमुक्त नामधारी देव विराजमान रहते हैं। कपाल मोचन जहाँ पर है और जिस क्षेत्र में काल भैरव भैरव रहा करते हैं, हे मुने, जहाँ पर मृत हुए प्राणियों को रुद्रत्व की प्राप्ति हुआ करती है, उसको काशी समझना चाहिए। इस प्रकार की सिद्धियों को प्रदान करने वाले वे गया और प्रयाग भी कथित कर दिए गए हैं, जहाँ पर पिंडों के प्रदान करने से पितृगण परम तुष्ट हुआ करते हैं। केदार का भी समाकर समाकर्णन किया है, जिसने महेश के स्वरूप को धारण करने वाले देव भी देवी के द्वारा नियत हुए हैं, जो मनुष्य के सब तरह के श्रेय को करने वाले हैं। बद्रिकाश्रम क्षेत्र पुरुषों की सभी सिद्धियों का करने वाला है, जहाँ पर नर नारायण के द्वारा समर्चित देवी का सम्यक प्रभु विराजमान है। आपने नैमिष क्षेत्र का श्रवण किया ही होगा, जहाँ पर देवदेव नामधारी पुण्य रूप भगवान महेश्वर है और सारंगधारिणी देवी विराजमान है। अमरेश इस नाम वाला एक स्थान है जो सभी तीर्थों का साधक कहा गया है। वहाँ पर ओंकार नाम वाले इस विराजमान हैं और चंडिका नामधारिणी महेश्वरी है। पुष्कर नाम वाला एक परम महान स्थान है जिसे मेरे द्वारा आपने कहा हुआ श्रवण किया ही होगा, जहाँ पर रजोगंती देव है और पुरुहुता नाम वाली देवी महेश्वरी है। आषाढ़ी नाम वाला एक पावन स्थान है जो आपको मैंने कहा है, वहाँ पर आशा देव देव विराजमान रहते हैं और रतिशा नाम वाली महेश्वरी है। मैंने आपको दंडी मुंडी नाम वाला एक स्थान बतलाया था, जहाँ पर मुंडी नाम वाले श्री महादेव है और डंडिका नाम वाली देवी महेश्वरी विराजमान रहा करती है। मैंने आपको एक लाकुल नाम वाला परम संशुद्ध स्थान बतलाया था, जिस नाम से लाकुलिश श्री हर है और सर्वमंगला अनंगा देवी है। भारभूति इस नाम वाला एक स्थान है जो मैंने आपको बतलाया है, जहाँ पर भार नाम वाले शंभु है और भूति नाम वाली भूत राजमजा देवी है। एक आरालकेश्वर नाम वाला स्थान है जिसको मैंने आपको पहले ही बतला दिया है, जहाँ पर सूक्ष्म नाम वाले भगवान शूली है तथा शुमा नाम धारिणी देवी शैल नंदिनी विराजमान रहती है। गमा नाम वाला एक महाक्षेत्र है, मैंने जिसके विषय में प्रस्ताव किया है, जिस क्षेत्र में मंगला नाम वाली दे, देवी शिवा है और प्रप्रतिमा भगवान शंकर विराजमान है। एक कुरुक्षेत्र नाम वाला स्थान है जिसके बाबत मैंने आपसे पहले निवेदन किया था, जहाँ पर स्नायु प्रिया नाम वाली भगवती देवी है और स्थानु नाम वाली भगवान देव विराजमान रहते हैं। मैंने आपसे एक कनखल नाम वाले परमेश्वर स्थान के विषय में भी कहा था, जिस स्थान में उग्र नाम वाले भगवान पुरारति विद्यमान रहा करते हैं और उग्र नामधारिणी साक्षात गिरिवरात्मजा देवी विराजमान विराजमान है। तालक नाम वाला एक महाक्षेत्र है, हे मार्कंडेय, मैंने इसको भी आपको बतलाया है, जिस क्षेत्र में स्वयंभूति देवी है और स्वयंभू परमेश्वर है। मैंने एक अट्टहास नाम वाला महान स्थान आपको कहा था, जहाँ पर भगवान भास्कर ने इसका पूजन करके अपना मनोरथ पूर्ण किया था। हे वेदों के वेत्ताओं में परम श्रेष्ठ, मैंने आपकी सत्ता में एक कृत्तिवास नाम वाले क्षेत्र की चर्चा की थी, जो कैलाशगिरी से भी अधिक प्रशंसनीय है और कृत्तिवासा प्रभु का निवास स्थान है। वहाँ पर ब्रह्मन अंबिका नाम वाली देवी के सहित यलगिकार्जुन महेश्वर का श्रीशैल से सृष्टि की सिद्धि के लिए परमेष्टि ब्रह्मा जी के द्वारा पूजा की गई थी। सुवर्ण मुखरा के तौर पर कालहस्ती इस नाम वाले भगवान शंकर हैं, जिनकी भुंग मुखरालका देवी के सहित श्री व्यासदेव ने आराधना की थी। कांजी में कामाक्षी के साथ एक काम मूलस्थ नाम काम शासन प्रभु विराजमान रहते हैं, जो तप करते हुए के द्वारा अभी संश्लिष्ट होते हुए बलय से अंकित हो गए थे। तिल्ली नामक जंगल में, जंगल के मध्य में रहने वाला व्याघ्रपुर नाम वाला स्थान है, जहाँ पर नृत्य करते हुए ईशान की पतंजलि ने पयुपासना की थी। एक श्वेता, श्वेतारण्य नाम वाला स्थल है, जिसके विषय में मैंने पहले ही आपको बतलाया था, जिसमें भगवान शिव के अर्चन करने से ऐरावत ने अपना भग्न हुआ, भंग हुआ दंत प्राप्त कर लिया था। एक से तुबंध नामक स्थान है, जिसको मैंने आपको बोला था कहाँ पर श्री राघ राघेंद्र प्रभु ने रामनाथ नाम से पापों के नाशक देव की प्रतिष्ठा की थी, जो रामेश्वर नाम से अब विख्यात है। एकगत प्रत्याहत नाम, नामक स्थान विद्यमान है, जहाँ पर वृषभध्वज प्रभु जम्बू जामुक तरु के मूल में इस जगत की रक्षा करने के लिए अस्त्र ग्रहण कर, करके विराजमान रहते हैं। वृंदाचल नाम वाले क्षेत्र में मणि मुक्ता नदी के साथ देवनित्य ही सन्निहित रहा करते हैं, ये तो आपने सुना ही है। श्री मन्यधार्जुन नाम वाला अति उत्तम स्थान आपने श्रवण किया ही होगा, जहाँ पर नित्य ही भगवती गौरी के साथ संचरण करने वाले भगवान हर वरों के प्रदान करने वाले होते हैं। भगवान सोमनाथ के द्वारा समस्थित सोम तीर्थ आपने सुना ही है, जिसकी ऐसी महिमा है कि जो प्राणी उस स्थान पर अपने देह का त्याग किया करते हैं, उनको फिर इस संसार का बंधन रहता ही नहीं है। आपने सिद्धवट नामक क्षेत्र के विषय में श्रवण किया ही होगा, जहाँ पर सिद्ध पुरुष सर्वोत्तम भगवान ज्योतिर्लिंग का समाचन किया करते हैं। आपको कमलालय संज्ञा वाले क्षेत्र के विषय में भी श्रवण किया ही होगा, जिसमें भगवान बल्किकेश की अर्चना से श्री ने हरि की जीविता का लाभ किया था। आपने कंकाद्री को सुना होगा, जहाँ पर सन्निहित भगवान हर की ब्रह्मा और केशव आज भी मोक्ष की प्राप्ति के लिए उपासना किया करते हैं। आज श्रीमान द्रोणपुर को जान जानते ही हैं, जिसमें कलयुग के क्षय होने पर समुद्र के शोभ से युक्त होने पर पार्वती के पति भगवान शंभु नौका पर समुद्री रूढ़ हुए थे। ब्रह्मपुर नामक क्षेत्र के विषय में आपने श्रवण किया ही होगा, जहाँ पर पहले इंद्रजीत ने आर्य पुष्करिणी के तट पर भगवान धुरजरी की स्थापना की थी। श्री कोटिक नाम वाला ज्ञान को अभिज्ञत्र है, जहाँ पर भगवान इंद्र शेखर समाहरण करने वाले पुरुषों के पापों की कोटि का विदारण कर दिया करते हैं। आपने गोकर्ण नामक स्थान को सुना ही होगा, जहाँ पर आराधना करने वाले जामदन्य ऋषि शिव के सन्निधान में रहते हुए वहाँ से स्वर्ग से परमोत्तम स्थान में जाने की भी आकांक्षा नहीं किया करते हैं। मैंने त्रिपुरांतक क्षेत्र के विषय में आपसे कहा था, जहाँ पर त्र्यंबक भगवान दर्शन प्राप्त करने वाले मनुष्यों का नरक से भय का निराकरण कर दिया करते हैं। मैंने आपसे कालांजन नाम वाले क्षेत्र के विषय में आपको बतलाया था, जिस क्षेत्र में आ, काल कंदर प्रभु निवास किया करते हैं और अपने भक्तों के घोर संसार के संजर को निराधर कर दिया करते हैं। मैंने प्रिया लवण नामक क्षेत्र के विषय में आपको कहा था, जहाँ पर अंबिकापति प्रभु ने पय के अर्थी उपमन्यु के लिए पय सिंधु विस्तार कर दिया था। प्रभास नामक क्षेत्र के बाबत मैंने आपको बतलाया था, जिस क्षेत्र में खंडेंदु शेखर भगवान शिव शौरी और श्री इन दोनों भाइयों के साथ पूजित होकर इनको उन्होंने अक्षय फल प्रदान किया था। वेदारण्य नामक स्थल को आप भली भांति जानते ही हैं, जिसमें प्रमत्त नामक प्रभु की पहले किए हुए अपराध वाले प्रजाप दक्ष ने अपने मोक्ष की प्राप्ति के लिए अभ्यर्थना की थी। आपने हेमकूट के विषय में श्रवण किया ही होगा, जो स्थान अचक्षुषा विष है और जहाँ पर तपश्चर्या करने वाले पुरुषों का पुनर्जन्म धारण करने का भय सर्वथा रहा ही करता रहा ही नहीं है। एक बेनुवन नाम वाला उत्तम क्षेत्र है जो समस्त पापों का नाश करने वाला है, जहाँ पर वंशलता के गर्भ से मुक्तामणि शिवा सुसंपन्न हुआ था। एक जालंधर नामक स्थान है जो अंधकार में है, आपने इसके विषय में सुना ही होगा। वहाँ पर जलंधर ने घोर तपस्या के द्वारा गणों के पति का पद प्राप्त कर लिया था। एक ज्वालामुखी नाम वाला स्थान है, मैंने इसके बाद तभी कहा था, आप इसका ज्ञान रखते ही होंगे। जिस क्षेत्र में ज्वालामुखी देवी ने कालरुद्र का पूजन किया था, एक भद्रभट नाम वाला क्षेत्र है। मैंने मेरे द्वारा कहा हुआ आपने इसके बाबत अवश्य ही श्रवण किया होगा, जहाँ पर हेरम्ब ने भगवान स्वयंभक ही संपदा की प्राप्ति के लिए अर्चना की थी। एक नेग्रोधारण्य नामक उत्तम क्षेत्र है जिसे मैंने आपको बतला दिया है, जहाँ पर उग्र ने ही निर्माण किया है। वहाँ प्रभु काली के साथ उच्चंड तांडव करते हुए परम संघर्ष को प्राप्त हो गए थे। एक गंधमादन संज्ञा वाला क्षेत्र है जिसको आपने सुन रखा है, जहाँ पर आंजनेय यानी हनुमान ने भगवान मृत्युंजय का अर्चन किया था। एक गोपर्वत स्नान स्थान भगवान शंभु का है, जिसको मैंने प्रख्यापित किया था, जिस पर महान विद्वान पाणिनि महर्षि ने व्याकरण व्याकरण शास्त्र के विद्वानों में प्रमुखता प्राप्त की थी। एक वीर कोष्ठ नामक क्षेत्र स्थान है, इसका आपने अब अवधारण किया ही होगा, जिस पर प्रचेता ने तपश्चर्या के द्वारा कवियों में प्रधानता प्राप्त की थी। महातीर्थ ये कहा गया है, इसे आप जानते ही हैं, जहाँ पर भगवान शंभु ने सुव्रताओं को और समस्त दुहिधानी को अध्यापित किया था। मैंने स्वयं महेश्वर मयूरापुर क्षेत्र के विषय में आपसे कहा है, जहाँ पर व्रत में अवस्थित होने वाले वज्रपाणि इंद्रदेव ने हादिनी के प्राप्त करने का लाभ लिया था। श्री सुंदर इस नाम वाला क्षेत्र वेगवती के तट पर बताया जा चुका है, जिसमें इस महाघोर कलयुग में भी देवों के देव दीप्यमान हुआ करते हैं। कुंभकोण नामक एक शंभु का स्थान है, जिसे आप जानते ही हैं, जहाँ पर वो गंगा जी माघ मास में अपने पापों की शांति के लिए सानिध्य किया करती है। गोदावरी नदी के तट के साथ संवेग नाम वाला स्थान है, जो आपने सुना ही होगा, जहाँ पर भगवान गुज्ज ने तारकासुर के घात करने वाली शक्ति का लाभ किया था। हे वेद वित्तम, श्री पाटल बैगरपुर आख्यात किया गया है, जहाँ पर त्रिशंडकु त्रिशंडकु ने अपनी अपनी जाति की शुद्धि के लिए भगवान गंगाधर का समार्चन किया था। एक कडम्बीपुरी नामक क्षेत्र है, जिसका अवधारण किया ही होगा, जहाँ पर आप ही के लिए शूल के द्वारा भगवान शंभु ने कृतांत को क्षीण किया था। आपको मैंने एक अविनाश नाम वाला क्षेत्र बतलाया था, जहाँ पर भगवान वृषध्वज ने प्रसिद्धिवान होकर पडिकंठ के सानिध्य को स्थापित किया था। हे अनघ, मैंने आपको एक रक्त कानन नामक क्षेत्र बतलाया था, जहाँ पर भगवान रुद्र मित्र वरुण दोनों के लिए वरदान करने वाले हो गए थे। श्री हरकेश्वर नाम वाला एक क्षेत्र है जो पाताल लोक में स्थित है, आपने उसके विषय में श्रवण किया ही होगा। जिस क्षेत्र में बेरोचनी अपने पद की प्राप्ति के लिए देव की अर्चना किया करता है, आप भगवान शंभु के परम प्रिय आवास स्थान कैलाश भली भांति जानते ही हैं, जहाँ पर नित्य ही सेवा करने वाला महेश्वर भक्ति की भावना से भगवान यक्ष की अभ्यर्चना किया करता है। मैंने पहले खंड पर शुभगवान के ये स्थान बतला दिए थे और आपने भी अच्छी तरह से इनका अवधारण भी कर कर ही लिया था। आप पुनः इनके अवन करने की क्यों इच्छा कर रहे हो? इस प्रकार से शिलादंडन ने मुकुंडु मुनि के पुत्र मुनीश्वर से कहा था, जो कि भक्तिभाव से चरणों में नमन कर रहे थे। इसके अनंतर करुणा रस में आर्द्र होकर उसने अपने कर से सिर में स्पर्श किया था।
अरुणाचलस्य रहस्य स्थान बर्तन। महामहर्षि मार्कंडेय जी ने कहा, हे भगवान, आपके चरणों में ही एकमात्र प्रवण होने वाले मेरे विषय में भंजन ना कीजिए। ये आपका शिष्य किस प्रकार का है, उसकी तो एकमात्र यक्षिणी यहाँ पर उनकी कृपा ही है। आपके द्वारा पहले कहे हुए स्थानों में पृथक दो फल होते हैं। वह विव्रत, जिस स्थान पर सभी प्रकार के फलों की प्राप्ति होती है वही स्थान अब आप कृपया बतलाइए। हे देशिक, चर और अचर प्राणियों को जो जानते हैं और जो सर्वथा ज्ञान ही नहीं रखते हैं, उनको जिसके केवल स्मरण से ही मुक्ति हो जाया करती है, उसे ही आप बतलाइए। आप देखिए, ये मेरे एक के ही द्वारा भगवान की आराधना नहीं की जा रही है। इस समाधान करने के लिए सभी मुनियों के द्वारा ऐसा अनुरोध किया जा रहा था। उन सब मुनियों के नाम पर परिगण से बतलाता हूँ। पुलह के द्वारा पुलस्त्य वशिष्ठ मरीचि, अगस्त्य के द्वारा दधीच नक्रु भगरी अत्रि जाबालि जैमिनि धौम्य के द्वारा तथा जमदग्नि के द्वारा उपाज याज भरत अवर्णिवान पिप्पलाद कण्व। तो दोस्तों वीडियो बहुत बड़ा हो गया, आज के वीडियो पे इतना ही। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे, यहाँ से पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो पे। तो आज के वीडियो पे इतना ही, मिलता है अगले वीडियो पे, तब तक के लिए धन्यवाद।